परिचाए आज डिनर बहुत स्वादिश्ट है और मैं इसका बहुत अच्छी तरह से आनंद ले रहा हूँ हाँ पिता जी, मैं आपसे सहमत हूँ, मैं भी डिनर का आनंद ले रहा हूँ अच्छा बेटा, मुझे नमक देना? हाँ पिता जी बेटा, क्या तुम मेरे एक प्रश्ण का उत्तर दे सकते हो? हाँ पिता जी, मैं कोशिश करूँगा ठीक है, तुमुझे बताओ, चीनी और नमक के कड़ों की सनचनाए अलग-अलग क्यों होती है? हम, इसका कारण अलग-अलग घटक कड़ हो सकते हैं बेटे, तुम्हारा उत्तर सही है, लेकिन उचित नहीं है, मैं तुम्हें बताओंगा प्रतेक सनचना इन कड़ों के बीच रासाइनिक आबंध की प्रकृती पर निर्भर करती है चीनी के अणों में सहसाईयोजक आबंध होते हैं, जबकि नमक के अणों में आइनिक आबंध होता है ठीक है पिता जी, मैं कारण जान गया हूँ, और मैं इसके बारे में थोड़ा और जानना चाहता हूँ चात्रू, आज हम रासाइनिक आबंध और आणविंक सनचना की बारे में और अधियन करेंगे उत्येश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे रासाइनिक आबंध का वड़न करना अश्टक नियम और लुईस प्रतीकों को समझना आइनिक आबंध का वड़न करना आइनिक आबंध को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जानना आइनिक योगिकों के गुणों की व्याख्या करना आबंद प्राचलों का वढ़न करना अनुनाद सन्रचना का वढ़न करना और आबंद ध्रुनवनता के बारे में जानना परिभाशा प्रकृती में अधिकतर पदार्थ अणुन के रूप में माजूद होते हैं जो समान या विभिन प्रकार के परमाणों का समू है विभिन रासाइनिक स्पिशीज में अनेक घटकों को सनलगने रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंद कहते हैं रासायनी काबंधों को विभिन प्रकार में वर्गी क्रित किया जा सकता है, जैसे आयनी काबंध, सह संयोजक आबंध, उप सह संयोजक आबंध, धात्वी काबंध, हाइडूजन आबंध और वॉंडरवाल बल रासायनी काबंध की कौसेल लुईस अवधारणा, परवानों सनचना के क्षेत्र में हुए विकास ने संयोजक आबंध के विभिन सिध्धान्तों के लिए आधार प्रदान किये, इस क्षेत्र में प्रारंबिक योगदान W. कौसेल और G. N. लुईस ने सन 1916 में दिया, सर्वप्रतम संयोजकता की कुछ तर्ग संगत व्याख्या प्रदान करने वालों में वे पहले थे, जो उतक्रिष्ट गैसों की अक्रियता पर आधारित थी. अश्टक नियम नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणू रासायनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणू अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का वनियास प्राप्त कर ले. वे ऐसा इलेक्ट्रोनों के इस्थानान्त्रन द्वारा अथवा इलेक्ट्रोनों के आपसी सह भाजन द्वारा करते हैं। लुईस प्रतीक इन संकेतों के अनुसार तत्व का प्रतीक, नाभिक तथा भीतरी कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है। बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन प्रतीक को घेरे बिंदूओं द्वारा निरुपित किये जाते हैं। बिंदूओं की संख्या संयोजक्ता इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाती है। तत्वों की सामाने संख्या की बराबर या आठ माइनस बिन्दों की संख्या होती है. उधारन के लिए लीथियम, बेरिलियम, बोरॉन और कार्बन की सामाने संख्या क्रमशा एक, दो, तीन और चार है. जबकि नाइट्रोजन, आक्सीजन, फ्लोरीन और नियोन की आठ माइनस बिंदूं की संग्या है, अर्थात करमशा 3, 2, 1 और 0 है. लुईस प्रतीक पर आधारित उधारण आए लुईस प्रतीकों पर आधारित एक उधारण लें. उध्क्रिष्ट गैस विन्यास के साथ आइनों के निर्मान हेथू, मैगनेशियम से फ्लोरीन परमाणों तक, इलेक्ट्रोनों के इस्थनांतरण को दर्शाने के लिए लुईस इलेक्ट्रोन बिंदू प्रतीकों का उप्योग करें. आए ये हल देखें. परमाणों के लिए लुईस प्रतीक हैं. एमजी परमाणों उध्क्रिष्ट गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए दो इलेक्ट्रोनों का त्याग करता है. लेकिन एफ परमाणों अपने सेयोजक्ता कोश को भरने के लिए केवल एक एलेक्ट्रोन क्रेहन कर सकता है. इसलिए दो एफ परमाणों को एलेक्ट्रोन इस्थानांतरण में भाग लेना चाहिए. हमें इस elektron इस्थानांतरण को इस दर्षा सकते हैं आयनिक आबंद आयनिक आबंद का निर्मान एक पर्मानू से दूसरे पर्मानू तक एक या अधिक इलेक्टरॉनों के इस्थानांतरण द्वारा होता है समानिता इस प्रकार का आबंद एक धात्विक और एक अधात्विक पर्माणों के बीच अस्तित्व में आता है धात्रिक परमाणूं अपने सेयों जक्ता इलेक्ट्रानों का त्याग कर देता है और एक धनायन कहलाने वाले धनायन में बदल जाता है जबकि एक अधात्रिक परमाणूं इलेक्ट्रानों को ग्रहन करता है और रिनायन कहलाने वाले रिनायन में परिवर्तित हो जाता है विपरीत आविशित आयन आकर्शन के इस्थिर वैद्युत बल द्वारा परस पर बंधे रहते हैं आयनिक आबंध को वरीत आविशित आयनों को बांधने वाले आकर्शन के इस्थिर वैद्युत बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है आइनिक आबंध निर्मान के दौरा आइनिक आबंध का विर्चन निम्नलिखित तीन चरणों में होगा प्रथम चरण गैसिये धनाईनों का विर्चन इस चरण के लिए आविश्यक उर्जा आइनन उर्जा कहलाती है दूसरा चरण, गैसीय रणाइनों का विर्चन. इस चरण से मुख्ट होनेवाली उर्जा, इलेक्ट्रोन बंदधा कहलाती है. तीसरा चरण विप्रीत आवेशित आईनों की पैकिंग नियेचन आईनिक ठूस बनाती है इस चरण में मुक्द होने वाली उर्जा जाला कूर्जा कहलाती है अब इस थेर आईनिक आबंद के लिए कुल मुक्द उर्जा आवेश्यक उर्जा से अधिक होनी चाहिए इस थेर आईनिक आबंद के लिए दशाएं हैं परमाणू बनाने वाले धनायन की आईनन उर्जा कम होनी चाहिए परमाणू बनाने वाले धनायन की इलेक्ट्रोन बंधुता उच्च होनी चाहिए जाला कूर्जा उच्च होनी चाहिए आइनिक आबंद और सहसेयोची आबंद के बीच अंतर आइनिक आबंद एक परमाणू से दूसरे परमाणू तक इलेक्ट्रोन के इस्थानांतरण द्वारा बनता है जबकि सहसेयोची आबंद परमाणू के बीच परस पर सह भाजन द्वारा बनता है आइनिक आबंद प्राया धात्विक और अधात्विक पर्माणों के बीच मौझूद होता है। और नहीं भी हो सकता है आइनिक आबंद विपरीद आवेशों के आवेशित कड़ों को बांधे रखता है जबकि सहसेयोजी आबंद प्राकृतिक कड़ों को बांधे रखता है आइनिक आबंद में बहुकता नहीं दिखाई देती है जबकि सह संयोजी आबंध एकल या दुई या त्री आबंध हो सकते हैं। आयनिक आबंध को प्रभावित करने वाले कारक कारक जो आयनिक आबंध के विर्जन का साथ देते हैं और इसकी समर्ध का भी निर्धारन करते हैं निम्न हैं। आयनन उर्जा आइनिक आबंद के विर्जन में धात्विक परमाणू इलेक्ट्रॉन त्याग कर धनाइन बनाता है। इस प्रक्रिया के लिए आवश्यक उर्जा आइनन उर्जा के बराबर होती है। आइनन उर्जा का मान जितना कम होता है परमाणूं की धनाइन बनाने की प्रावरित्ती उतनी ही अधिक होती है। इलेक्ट्रोन बंधुता ये उर्जा तम मुठ्थ होती है जब कैसी ये परमाणूं एक रिनात्म कायन बनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं। इस प्रकार, इलेक्ट्रोन बंधुता का मान परमाणों को रिणाइन बनाने की प्रावरित्ती प्रदान करता है. इलेक्ट्रोन बंधुता का मान जितना अधिक होता है, परमाणों की रिणाइन बनाने की प्रावरित्ती उतनी ही अधिक होती है. जाला कूर्जा एक बार जब गैसीय आयन बनते हैं तो विपरीद आवेशों के आयन एक दूसरे के निकटा जाते हैं और एक निश्चित जया मितिय पैटरन में त्री विमिय पैक होकर आयनिक क्रिस्टल बनाते हैं यह प्रक्रिया उर्जा की मुक्ति के साथ पूरी होती है जिसे जालक उर्जा कहते हैं। इस प्रकार जब आएनिक ठोस का एक मोल गैसी आईनों के निविट संकुलन द्वारा बनता है, तो इस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जालक उर्जा की रूप में जाला कूर्जा का परिमान निम्निलिखित कारकों पर निर्भर करता है। जितना अधिक होगा आकर्शन बल उतना ही अधिक होगा और जालग उर्जा का मान भी अधिक होगा। आइनिक योगिकों के गुण आइनिक योगिकों के समाने गुण निम्न हैं। ये ठोस अवस्था में विद्युत के कुछालक होते हैं, लेकिन गलित या घुलित अवस्था में विद्युत के सुचालक होते हैं. आइनिक योगिकों के बीच की रासाइनिक अभी क्रियाएं अपने जलिये फिलियनों में सुसज्जित आइनों के बीच संयोजन में शामिल होती हैं ऐसी अभी क्रियाएं आइनिक अभी क्रियाएं कहलाती हैं प्राया आइनिक यौकिक क्रिस्टलिये ठोसों के रूप में होते हैं इनका गलनांक और कौथनांक अधिक होता है इसका कारण विपरीत आवेशित आइनों के बीच बहुत शक्तिशाली स्थिर वैद्युत बल है ये जल और अन्य धुरुविये विलाइकों जिनका परावेद्युतांक अधिक होता है इनमें घुलनशील होते हैं ये अधुरुविये विलाइकों में अघुलनशील होते हैं आबंद लंबाई और आबंद कौण आबंद लंबाई इसे किसी अनू में दो आबंधित पर्माणों के नाबिक के बीच की सामय अवस्थादूरी के रूप में परिभाशित किया जाता है सह संयोजी त्रिज्या को लगभग उस पर्माणू के कोर की त्रिज्या के रूप में मापजाता है जो आबंदित अवस्था में सनलगन पर्माणू के कोर के संपर्क में होता है वांटरवॉल त्रिज्या अनबंधित आवस्था में संयोजी कोश सहित परमाणों का समग्र आकार निरुपित करती है आबंध कोण इस किसी अनु आयन के केंद्रिय परमाणों के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रोन युक्म को धारण करने वाले और भी टलों के बीच कूण के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध कूण को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है आबंध एन्थेलिबी और आबंध कोटी आबंध एन्थेलिबी इसे गैसी अवस्था में दो परमाणों के बीच एक मोल के विशिष्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आविशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध एन्थेलिबी का मात्रक किलोर जूल प्रतिमोल है आबंध कोटी किसी अणों में दो परमाणों के बीच आबंधों की संख्या आबंध कोटी कहलाती है आबंध कोटी के बढ़ने के साथ साथ आबंध एंथेलपी बढ़ती है और आबंध लंबाई घड़ती है अनुनाद सनजना अनुनाद की अवधारणा के अनुसार जब कभी एक लुई सनजना का एक अनु का ठीक ठीक वणन नहीं कर सकती तो समान उर्जा नाबिक की स्थितियों आबंधी और अनाबंधी इलेक्ट्रोनों के युगम वाली कई सनजनाई संकर की वेध सनजनाओं के रूप में लिखी ज जाती हैं जो अनु का सही तरह से वणन करती हैं जब किसी अनु को एक से अधिक लुई सूत्रों द्वारा जिसमें से कोई भी यौकिक के अवलोकन किये गए सभी गुणों की व्याख्या करने में सक्षम है निरूपित किया जा सकता है तो अनु की वास्तविक सनजना वेध आबंदों की दुरुवता आइनिक आबंद में धनायन इलेक्ट्रोनिक घनत्व को अपनी तरफ प्रतिकर्शित करके रणायन के इलेक्ट्रोन अब्र को दुरुवित करते हैं इसके कारण आइनिक आबंद में सह संयोजक लक्षन विक्सित होते हैं धनायन का आकार जितना छोटा होता है इसकी ध्रुवनक्षमता उतनी ही अधिक होती है। धात्विक आबंध और सहसंयोजक आबंध के बीच अंतर। चलायमान इलेक्ट्रोनों के बीच आकरशन बल और धनात्मक अश्टियां एक साथ मिलकर धात्विक आबंध बनाती हैं। जबकि एक यही या अलग-अलग तत्वों के संयोजी पर्माणों के बीच इलेक्ट्रॉनों का परस पर साजेदारी सह संयोजग आबंद कहलाती है। धात्विक आबंद आदिशात्मक होता है जबकि सह संयोजग आबंद दिशात्मक होता है। धात्रिक आबंद कमजोर आबंद है, क्योंकि चलाय मान इलेक्ट्रोन एक साथ अनेक अश्टियों त्वारा आकर्शित किये जाते हैं, जबकि सहसेयोजक आबंद मस्बूत आबंद होता है, क्योंकि आबंदिद इलेक्ट्रोन युक्म दो नाबिकों त्वारा मस्बूती से आकर्शित किये जाते हैं। उर्जा का अंतर अनुनाद उर्जा कहलाता है। शुद्ध आयनिक आबंधन माजूद है ये ग्यात नहीं है। सभी आयनिक योगिकों में सहसन्योजक आबंधन की कोटी होती है। सारांश आईए हमने जो कुछ सीगा है उसे संख्शेप में तोहराएं। विभिन रासाइनिक स्पिशीज में अनेक घटकों को सनलगन रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंध कहते हैं। अश्टेक नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणूं रासाइनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणूं अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रॉनों का वन्याज प्राप्त कर ले। लुइस प्रतीक संकेतों में तत्व का प्रतीक, नाभिक तथा भीत्रीकोश में इलेक्ट्रॉनों को दर्शाता है। बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन प्रतीक को घेरे बिन्धों त्वारा निरोपित किये जाते हैं। आइनिक आबंद को वरीत आविशित आइनों को बांधने वाले आकर्शन के स्थिर वैदुद बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है. इलेक्ट्रॉन बंधुता उर्जा है जो तब मुक्त होती है जब गैसिय परमाणूं एक रिनात्मक आइन बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन ग्रहन करते हैं. जब आइनिक ठोस का एक मोल गैसिय आइनों के निविड संकुलन द्वारा बनता है तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जालक उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है. आबंध कोन को किसी अणू आयन के केंद्रिय परमाणों के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रॉन यक्म को धारन करने वाले और्बी टलों के बीच कोन के रूप में परिभाशित किया जाता है. आबंध कोन को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है. आबंद एन्थेलभी को गैसी अवस्था में दो परमाणों के बीच एक मोल के विशिस्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आवशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है